Lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का दो सौ तैंतालीस पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी 242 पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ डेली मिलने वाले आपको टॉप 50 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि आने वाले राजस्थान के सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना, इस वीडियो को पूरा वीडियो देखना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। क्वेश्चन है, राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 1 नवंबर को मनाया जाता है राजस्थान स्थापना दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, सांभर झील के संस्थापक थे, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चौहान राजा वासुदेव थे सांभर झील के संस्थापक। नेक्स्ट है, भूरे खां की मजार कहाँ स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जोधपुर में स्थित है भूरे खां की मजार। नेक्स्ट है, मदर मिल्क परिवहन करने वाला भारत का पहला जिला कौन सा है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भीलवाड़ा जिला है, जो कि मदर मिल्क परिवहन करने वाला भारत का पहला जिला है। राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल करेक्ट है, जयपुर में स्थित है राजस्थान हिंदी अकादमी। नेक्स्ट है, बाणगंगा का मेला कहाँ लगता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 3, जयपुर जिले में लगता है बाणगंगा का मेला। नेक्स्ट है, बीना ईसर की गवर कहाँ पूजी जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, जैसलमेर में पूजी जाती है बीना ईसर की गवर। नेक्स्ट है, सुरलिया है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल करेक्ट है, कान का एक आभूषण है जिसका नाम है सुरलिया। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, भारत में मरुस्थल की राजधानी किसे कहते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, जैसलमेर को कहते हैं मरुस्थल की राजधानी। नेक्स्ट है, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है कलिंग पुरस्कार। नेक्स्ट है, राज्य में पुनर्गठन के बाद 1 नवंबर 1956 को राज्य में जिले थे, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, जिलों की संख्या 26 थी पुनर्गठन के बाद राजस्थान में। नेक्स्ट है, राजस्थान निर्माण के द्वितीय चरण राजस्थान संघ की और राजधानी बनाया गया। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, कोटा को बनाया गया था राजस्थान संघ की और राजधानी। नेक्स्ट है, तात्या टोपे कहाँ का क्रांतिकारी था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ग्वालियर का क्रांतिकारी था तात्या टोपे। नेक्स्ट है, कालबेलिया नृत्य को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान देने वाली नृत्यांगना है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट है, गुलाबो बाई है, जिन्होंने कालबेलिया नृत्य को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलवाई है। नेक्स्ट है, हमीर मर्दन के रचयिता है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number two, Jaisingh Suri है हमीर मर्दन के रचयिता। नेक्स्ट है, मूमल क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है, लोकगीत का नाम है मूमल। नेक्स्ट है, वर को जादू टोने से बचाने के लिए स्त्रियों द्वारा गाया जाने वाला गीत क्या कहलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, इन्हें हम कामन गीत कहते हैं, जो कि वर को जादू टोने से बचाने के लिए स्त्रियों द्वारा गाया जाता है। नेक्स्ट है, लूनी नदी किस राज्य में प्रवाहित होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, राजस्थान राज्य में प्रभावित होती है लूनी नदी। नेक्स्ट है, पंचायतों के निर्वाचन में चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इक्कीस वर्ष होनी चाहिए न्यूनतम आयु पंचायत में चुनाव लड़ने के लिए। नेक्स्ट है, पंछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत किस स्वतंत्रता सेनानी द्वारा रचित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है, माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा रचित है पंछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत। नेक्स्ट है, जोधपुर लीजन के सैनिकों ने किस छावनी में क्रांति का उद्घोष किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, एरिनपुरा छावनी में किया था जोधपुर लीजन के सैनिकों ने क्रांति का उद्घोष। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष थी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, कांता खतुरिया है राजस्थान राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष।
नेक्स्ट है, हिरणा मौन साध वन चरना किसकी रचना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू चंद्र प्रकाश देवल की रचना है हिरणा मौन साध वन चरना। नेक्स्ट है, साहित्यिक मारवाड़ी कही जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू डिंगल भाषा को कहा जाता है साहित्यिक मारवाड़ी भाषा। नेक्स्ट है, डूंगरशाही ओढ़निया कहाँ की प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट है, जोधपुर की प्रसिद्ध है डूंगरशाही ओढ़निया। नेक्स्ट है, भूवैज्ञानिकों की दृष्टि से भारत सबसे पुरानी पर्वतमाला कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर अरावली पर्वतमाला है। भू वैज्ञानिकों के अनुसार भारत की सबसे पुरानी पर्वतमाला। नेक्स्ट है, पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है, नागौर जिले से किया गया था। पंचायती राज जो व्यवस्था है उसका उद्घाटन किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को। नेक्स्ट है, राज्य में निम्न में से किस जिले में अंतर्राज्यीय सीमा न्यूनतम है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट है, जो बाड़मेर जिला है उसकी जो अंतर्राज्यीय सीमा है वह सबसे कम है। नेक्स्ट है, राजस्थान में भूरी मिट्टी का प्रसार क्षेत्र है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट बनास नदी का क्षेत्र है भूरी मिट्टी का प्रसार क्षेत्र। नेक्स्ट है, कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री दरा वन्य जीव अभ्यारण्य बूंदी जिले में स्थित है, यह ऑप्शन गलत है। इसके अलावा राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर में स्थित है, बिल्कुल सही है। सीता माता अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़ में स्थित है, बिल्कुल सही है। ताल छापर अभ्यारण्य चूरू जिले में स्थित है, तो ये ऑप्शन भी सही है। नेक्स्ट है, राजस्थान में कुबड़ पट्टी वाले जिले हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है, अजमेर नागौर जिले हैं जो कि कुबड़ पट्टी वाले जिले हैं। नेक्स्ट है, राज्य का सिंचाई प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है, कोटा के अंदर स्थित है सिंचाई प्रबंध एवं प्रशिक्षण संस्थान। नेक्स्ट है, जुते हुए खेतों के सबसे प्राचीन प्रमाण कहाँ मिले हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, कालीबंगा के अंदर मिले हैं जोते हुए खेतों के सबसे प्राचीन प्रमाण। नेक्स्ट है, इतिहास में मालदेव मुछाला के नाम से विख्यात है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number three, Maldev Son Nagra famous है मालदेव मुछाला के नाम से। नेक्स्ट है, महाराणा उदय सिंह का राज्याभिषेक कहाँ किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, कुंभलगढ़ दुर्ग में किया गया था महाराणा उदय सिंह का राज्याभिषेक। राजस्थान के दक्षिण से होकर गुजरती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कर्क रेखा गुजरती है राजस्थान के दक्षिण से होकर। नेक्स्ट है, जयसमंद झील में पश्चिम में पठार स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, भोमट का पठार स्थित है जयसमंद झील के पश्चिम में। नेक्स्ट है, हाड़ौती के पठार में राजस्थान का कौन सा क्षेत्र सम्मिलित किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र को सम्मिलित किया गया है हाड़ौती के पठार में। नेक्स्ट है, राजस्थान में कौन सी जलवायु नहीं पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ध्रुवीय जलवायु नहीं पाई जाती है राजस्थान में। इसके अलावा शुष्क, अर्ध शुष्क, आर्द्र ये तीनों प्रकार की जलवायु पाई जाती है। नेक्स्ट, अजमेर की आनासागर झील में किस नदी का पानी आता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बांडी नदी का पानी आता है अजमेर की आनासागर झील में। नेक्स्ट है, राज, राजस्थान में मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लूणकरणसर में होता है मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन। दुनिया के सबसे बड़े सौर ऊर्जा केंद्र का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जोधपुर में किया जा रहा है दुनिया के सबसे बड़े सौर ऊर्जा केंद्र का निर्माण। नेक्स्ट है, हिंदुस्तान सांभर साल्ट जिसके द्वारा संचालित है वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, केंद्र सरकार के द्वारा संचालित है हिंदुस्तान सांभर साल्ट। नेक्स्ट है, बसंतगढ़ बसंतगढ़ शिलालेख किस वंश से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चावड़ा वंश से संबंधित है बसंतगढ़ शिलालेख।
नेक्स्ट है, महाराणा राज सिंह का शासनकाल था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सोलह सौ बावन ईस्वी से लेकर सोलह सौ अस्सी ईस्वी तक था महाराणा राज सिंह का शासनकाल। नेक्स्ट है, विजय स्तंभ पर किसकी मूर्ति बनी हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, विष्णु जी की मूर्ति बनी हुई है विजय स्तंभ पर। नेक्स्ट है, लव कुश की जन्मस्थली के रूप में प्रसिद्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सीताबाड़ी प्रसिद्ध है लव कुश की जन्मस्थली के रूप में। नेक्स्ट है, अंता विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बारह जिले में स्थित है अंता विद्युत परियोजना। नेक्स्ट है, कोपन ने राजस्थान की जलवायु को कितने भागों में बांटा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चार भागों में बांटा है कोपन ने राजस्थान की जलवायु को। नेक्स्ट है, राजस्थान का सबसे पुराना उद्योग कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सूती वस्त्र उद्योग है, जो कि सबसे पुराना उद्योग है।